यह कवर हो रहा के फुरा चलो स्टार्ट करने अस्सलाम अलेकुम और रहमतुल्लाही वबरकाता हूँ अजीज तल्बा प्रिय विद्यारती मित्राणों आपन या ठीकानी आउनलाइन पद्धती ने अध्यापन करन्यास सुरुवात के लिए लिया है आणी एक गोश्ट लक्षाद गया आज जो आपन घटक अभ्यासना रहोत तो घटक खुप महत्वपूर्णासा घटक का है आणी या चाप परिचे येत ता सात्यवी पासुन तुमाला जालेला है परिचे प्रथम ता आपन शब्दानचा जाती या विशेई माहीती पाहतो तर प्रश्ण पत्रिकेचे दृष्टी कोनातून दोन गुनासाथी हाँ आतीशे महत्वपूर्णासा प्रश्ण येतों कि शब्दानचा जाती आता शब्दांचा जाती इंग्रजी मदे सुधा है उर्दू मदे सुधा वैकरना मदे तुमाला पाहला भिटतात शब्दांचा जाती मन्जे काई हे पाहने साथी सर्वप्रतम शब्द मन्जे काई हे पाहने फारगर्जे चाहे शब्द का आया है, वर्ड्स को कहते हैं, आता यहला इंग्रजी में दे parts of speech असे मनताथ, मूलक्षरांचा आर्थपूर्ण समुहाला शब्द असे मनताथ, अशी एक छोटीशी सुटसुटित व्याक्या या ठीका नी शब्दाची के लिया है, शब्दाची व्याक्या अतीश मूलक्षरे आहेत, त्या पैकी काई मूलक्षरे या ठीका नी गेत लेले आहेत, ब, आधिक, द, आधिक, क, ये तीन मूलक्षरे, आणि यानना एकत्र केले आनंतर बदक हा शब्द तयार धाला, आता याला शब्द का मनताथ, सम्जा उधार नार्थ, उधार नार्थ, या तीन मुलक्षरान नामी अशा प्रकारे लीतो द, क आनी ब तर या पासुन द, क, ब हाँ शब्द तैयार होतो परन्तु आपन याला शब्द महनत नाहीं का महनत नाहीं कारण द, क, ब पासुन काहीच अर्थ प्राप्त होत नाहीं तर या व्यक्ष्य कड़े जर तुम लक्ष दिला, तर या मद्दे आर्थ पूर्ण हा शब्द फार्महत वाचा है एक, दोन, तीन, हे मुलक्षरा या ठीकानी ऐज़िती जाहेत जशे चा तशे या ठीकानी लिलेले आहेत परन्तु थाली भक्त त्याचा क्रम बदला तर त्यापासुन अर्थ निगत नाहीं मनून याला आपन शब्द मनत नाहीं शब्द कशा लामनाई चाहे कि जा मद्दे आर्थ पूर्णत आस्ते मिनिंगफुलनेस मूलक्षर आचा अर्थ पूर्णत स्वमुहाला शब्द से मनत आता ऐसे मूलक्षर जो एक जगापर आने से उसका कोई मकसद और मिनिंग हासिल होता है उसे कहते हैं अल्फास इट इस सिंपल बहुत सदा सिंपल है ये आज तक के दुनिया में जितने अल्फास बने बन रहे हैं और मुस्तक्बिल में बनेंगे वो सिर्फ और सिर्फ उसके आठ प्रकार है कितने हैं आठ एक्चुल में तो शब्दांचा जातीचा प्रमुख्या ने दोनच प्रकार परता में इसके दो ही टाइप है अब वो देखो यहाँ पर दिया गया शब्दांचा जातीचे मुख्या दोन प्रकार आहे दो ही प्रकार है एक है विकारी और दूसरा है अविकारी अब सबसे पहले अपने को यह समझना है कि विकारी किसे कहते हैं और अविकारी कैसी किसे कहते हैं अब आप अगर इंग्लीश के अंदर देखेंगे इंग्लीश के अंदर grammar पढ़ते वक्त parts of speech के अंदर noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, congencture और interjection ये एक simultaneously आती है एक के नीचे एक, एक के नीचे एक लेकिन जिसने ये Marathi grammar बनाया बच्चों तो उसने इसको दो खिस्तों में बाटा और उसकी वज़े है एक खिस्त में चार है यहाँ पर विकारी के अंदर नाम, सरो नाम, विशेशन और क्रियापत दूसरा अविकारी के अंदर क्रियाविशेशन, शव्दियोगी अवियो, उभेन वियोवियो और केवल प्रयोगी अब ये चार है अब क्या वज़े थी कि इधर चार लिए और इधर चार लिए तो इसका एक रिजन है वो रिजन ये है कि ये जो पहला प्रकार है विकारी तो विकारी के माइने हैं बदल घड़ने बदल घड़ने के माइने क्या है तबदीली होना अब कई की तबदीली होती कोई अल्फाज है जैसा के मिसाल के तORIA तौर पर मामा ये एक अल्फ़ाज ले लिए हमने मिसाल के तोर पर अब ये जो मामा है तो इसका ये नाम का ये शब्द का लिंग बदलता एकाजिया शब्दचा मद्धे, लिंग वो वचन बदलते, त्याला आपन विकारी शब्दा से मताद, अब ये मामा क्या है, पुल लिंगी शब्द है इसका अगर आप लिंग बदलेंगे, तो ये क्या हो जाएंगा, मामी हो जाएंगा यानि इसमें क्या हो रही है, तब्दीली हो रही है इसलिए तब्दिली हो रही है तो यह क्या हो गया विकारी शब्द हो गया क्या हो गया बेटा विकारी शब्द हो गया और इधर के जो अविकारी शब्द है इसके बाजू में लिखा हुआ है के बदल न घरने there is no change किसी भी खिसम की तब्दिली यहां पर नहीं होती है, जैसा कि मिसाल के तौर पे, मैं आपको एक एक एक्जामपल देता हूँ, आप जानते हैं कि शब्दी ओगी अवियर, प्रिपोजिशन उबियान वियर, कंजन्शन वर्ड, इसमें आनी, व, क्यों वगर आता, अब एक एक्जामपल आपन आनी को लेके देखेंगे, एक्जामपल लेंगे आनी का, यह आनी कहें में आता बिटाब, इसमें आता हूँ, उभी यान्वी अभी है, या व, क्यों वा, अब यह बहुत से हैं इसके अंदर, तो एक्जामपल के अंदर, मैं आपको बतलाना चाहरा हूँ, आनी का एक्जामपल लेकर, कि क्या तब्दिली नहीं होती है, जैसा के, सीता, आनी, गीता, दोगे, सांगले, मैतरीन आहेत, सौरी, अब यहाँ पर सीता और गीता को जोड़ने वाला जो लिंकिंग वर्ड है, उभियान भी है, तो यह है आनी, अब यहाँ पर अगर मैं ऐसा लिखूँ, कि सोहेल, आनी, समीर, दोगे, चांगले, मित्र, आहेत, तो यह सोहेल और समीर को भी जोड़ाने वाला अलफाज आनी छे, तो इसमें तब्दिली होरी क्या, नहीं होरी, यहाँ पर लिंक चेंज होरा, सीता यह लड़की है, मुलगी आहे, आनी समीर हा मुलगा आहे, तरीपन तेचा मदे कौनतेई प्रकारचा उभेन वी अविया मदे बदल होतना ही, मनुनियाला आपन अविकारी शब्दासे मनतो, यह दोन गोश्टी लक्षाद गया, थोड़ क्या सांगाई चा अर्त, विकारी जे काई शब्दास ताज, चा मदे बदल गड़तो, अता पर सरोनाम, सरोनाम मदे काया है, सरोनाम किसे केते हैं, इसम के बदले इस्तेमाल किया जाने वाला, अलफाज, नामा, आयवजी, वापरल्या, जानारिया, परियाई, शब्दाला, सरोनाम असे मंता, समदा राजू आए राजू हा कुप खुशार मुलगा आए ये एक सेंटेंस हो गया राजू एक खुशार बच्चा है पन तो वेड़े वरा बहस करतना है लेकिन वो वक्त पर पढ़ा ही नहीं करता तो ये राजू के बारे में यहां पर तो ये अलफाज इस्तेमाल किया गया राजू ये क्या था नाम था ये पुलिंगी रहने के वज़े से तो ये अलफाज इस्तेमाल किया सर्वनाम तो यहां पर क्या हो गया बेटा लिंग चेंज हो रहा लिंग जहां पर लिंग बदलता वचन के अंदर बदल होता उसे कहते हैं बदल घड़ने मनजेज विकारी शब्द तर या चार जे आहे शब्दान चाजाती नाम, सर्वनाम, विशेशर आनि क्रिया बदल या चारी मदे ये खाद्या शब्दाचे लिंग की हुआ वचन जे हुआ बदलते त्य आला विकारी शब्द आसे मनताज आनि आपन अविकारी शब्द पाहिले कि जा अविकारी शब्दा मदे कोंतिया ही प्रकार्चा बदल घड़त नाहीं उधार नार्त आपन उभ्यानवी अविया मदे आनि व ये दोन शब्द घेतले आनि या शब्दा मदे सीता आनि गीता जोड़नारा शब्द आनी आहे आनी दूसरा उधारना मदे आपन फुलिंगी उधारन घेतले आसता समीर आनी सोहेल दोगे चांगले मित्र आहे असा उधारन घेतला तर त्या मदे समीर आनी सोहेल या दोगाला जोड़नारा आनी हां उभयान वी अवी आहे तर या प्रकार आ प्लाला थोड़ क्हwait लक्षात, ये थे कि बदल कोंते ही प्रकारचा अविकारी शब्दा मत धे घळत नाहीं, या चाश अर्थ विकारी है, विकारी शब्द मंजे बदल घड़ने, अविकारी शब्द मंजे बदल न घड़ने, फक्त मोज के शब्दत में तुम्हाला सम्झाओन सांगतो, आता विकारी शब्दा मते सर्वप्रतम आपर नाम आहे, जिसको आप उर्दु में इस्म कहते हैं, नाम को, हाँ, दुसरी एक महत्वाची गुष्ट, हे जे कही मी तुमाला हे दाखोता हे, ति लिहन्याची आजी बात गरज नाहीं, आय का, कारण याचे शुटी तर नोट्स मी तुमाला वाट्सअब दौारे पाठ वीता हे, त्या नोट्स मादे नाम, नाम मन्जे का है, नाम आची व्यक् नाम अन्चे प्रकार दिले लिया हे तर लक्षा दिया नाम मन्जय का या है नाउन कोई भी चीज को आडेंटिफाइ करने के लिए उसको नाम दिया जाता है जैसा तरप करưng को चिसने भी बनाया बनाने के बाद ने सब्सक्रा मार कर पेन कहा गया, अब ये उफर फ्यान घुम रहा है, तो अब इसका काम क्या है? हवा देना, तो आब इसको लोग पैचानेंगे, इसलिए जो से इसको पंखा कहा गया, ऐसे दुनिया में बहुत से नाम है, अंगिनत नाम जिसको हम गिन नहीं सकते हैं, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ मराठी के अंदर तीन टाइप में नाम है, कितने टाइप में है बेटा, तीन टाइप, तो जैसा इंग्लिश के अंदर पांच नाम के प्रकार आपको देखने को मिलेंगे, common noun, proper noun, collective noun, material noun और abstract noun, तो मराठी के अंदर आपको नाम की प्रकार है, प्रमुक तीन प्रकार है, एक है सामान्य नाम जिसको आप कहेंगे आम नाम, दूसरा है विशेश नाम जिसको आप कहेंगे खास नाम, और तीसरा जो है, वो है भावा चक नाम, सबसे पहले मैं थोड़ा शब्धा चे चार प्रकारा प्लाला याथीकानी पाहे चाहे आनी फुर्चातासी के मधे अविकारी प्रकारा बदला पन माहीती पाहो और या नामाopers विकारी शब्दा बम तुम्हाला आमासे चांगले प्रकारे सम्झुन दाख्यों आचा प्रेत्न करतो एक ही कोंती ही जर अर्चन असली तर तुमी माला फोन लाउन विचारू शकता इक लक्षे द्यावी द्यारती मित्रा आनो आता नाम याची वेख्या काया है नाम आची नोट्स मदे दिले लिए एक हाल दिया वस्तुला ठीकानाला कि वह प्राने आला सजी वाला जे नाव दिले जाते क्याला नाम असे मनताओ आता है लक्षे ग्या कि नाम आनी नाव या मदे फरका है नाव आनी नाव आनी नाव काय फरक आ हे आपन लितो विद्यार्त आन्चे नाव क्यों वही मद्धे आपन पहला पेज वर आपन नाव लितो या ठीक आनी तुम्चे जे नाव असल ते लितो तरहे नाम हा काया है मरहाटी शब्दा है आनि नाम हा सुद्धा मरहाटी शब्दा है परन्तु है व्यक्रना चा भाषे मद्दे त्याला नाम असे मनता दोगा चाही अर्थ एकच आहे परन्तु नाम हा व्यक्रना चा भाषे मद्दे वापरला जानारा शब्दा है नामाची व्यक्षाइ सांगितली अपन एक हादिया वस्तूला वस्तू बोले तो कोई भी चीज को उसके बाद ठिकान आला ठिकान बोले तो कोई मुखाम उसके बाद प्रानी वनस्पती याने दरख्त या फिर किसी सजीव सरस्टी सजीव याने जानदर जिसमें हम सब आ जाते हैं ठीक है अब ये सब के सब को एक पर्टिकुलर नाम दिया जाता है जैसा कि हम जिस देश में रहते हैं उसको एक नाम दिया गया है भारत देश तो अब ये क्या हो गया नाम हो गया लेकिन अब ये भारत नाम के कौन से प्रकार में आता है मैंने कहा आपको के नाम के तीन प्रकार है कौन सा है सामान्य नाम सामान्य नाम इसको बोलते है common noun cn सामान्य नाम जिसको बोलते है उर्दु में आम नाम क्या बोलते बेटा आम नाम तो अब आम नाम के अंदर क्या होता है जैसा कि देश ये क्या है आम नाम है क्यों आम नाम है क्योंकि देश भूले तो एक common noun है अब देश के अंदर अगर समझो भारत देश, पाकिस्तान, अमेरिका अलग-अलग particular किसी मखसूस देश का नाम ले रहे तो वो क्या हो जाएंगा विशेश नाम हो जाएंगा जैसा कि नदी नदी ये क्या है विटे आम नाम है अब नदी के अंदर गोदावरी, गंगा, जमना, सरस्वती ये सब के सब particular जो नाम होएंगे वो कैम हैंगे विशेश नाम के अंदर देश, नदी, पुस्तक, वही, पेन, इत्यादी इत्यादी सब सामान्य नाम होगा, अब विशेश नाम किसको बोलते हैं, किसी particular नाम को, विशेश नाम, अब इसके अंदर क्या है, प्रॉपर नाम बोलते हैं इसको, पीन, अब एक्जामपल के तौर पे, देश, देश के अंदर क्या है, भारत देश, ये हो गया विशेश नाम, नदी के अंदर गोदावरी नदी किसी पर्टिकुलर नदी का ना और दूसरी एक बात बतलाता हूँ जो दुनिया में वाहिद चीज़ है जैसा कि सूर्य सूर्य ये क्या है विशेश नाम आता है सामाने नाम ने आता क्योंकि वो एक इच है ताज महल ये कहमें आता विशेश नाम क आता जो पर्टिकुलर आप जैसा कि टीचर पढाते है क्लास के अंदर इधर पढाना जारी है बच्चे बैठे हुए है रे शांत बस शांत बसा मुलानो शांत बसा मुलानो बले तो ये क्या है कॉमन वर्ट इस्तेमाल किया गया सामाने नाम ऐसा बोलने के बावजूद भी एक आदा डॉक्टर है ता जो खामुशने बैठता तो फिर टीचर बोलते हैं उसको सोहेल शांत बस तो अब यह सोहेल क्या हो गया विशेश नाम मुलगा क्या था सामान्य नाम ठीक है अब उसके बाद है भाव आचक नाम भाव आचक नाम को क्या बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाम ठीक है एक हाद्या शब्दा तील जेवां गून दर्श्विला जातो तो असतो भाव आचक नाम थोड़ क्या ता पनियाला विशेशन स्वरूपा चे भाव आचक नाम असता तो विशेशन मंजेस भाव आचक नाम उदार्णार्थ, माझा आईचे सोभाव दयाडु आए, आता दयाडु हाँ शब्द आए, तर दयाडु काई धाला हाँ? भाव आचक नाम, दयाडु, ठीक है? प्रामानिक हाँ सुद्द आजाला भाव आचक नाम, आध्निया धारक हाँ सुद्द आजाला भाव आचक नाम, तर आश्या प्रकारे विद्यार्थी मित्रानों सर्व प्रथम आपन नाम पाहिले, या वाक्याचा शब्दांचा जाती मदे, नामा मदे नामांचे तीन प्रक कार पाहिले आपन एक है सामान्य नाम दूसरा है विशेश नाम आने तीसरा है भाव आचक नाम याचा मदी काहे अल्चन असल तर तुम्हें विचारों शक्ता आधा याचा नंतर जे आहे तेफार सोप प्याहे याचा फिक्षा सुद्धा सोप आहे कौन ता सर्वनाम सर्वनाम असे महंतात इस्म के बदले में इस्तेमाल किये जाने वाले अलफास को सर्वनाम कहते हैं जिसे मी तो टी ते तुम्हा तुम्ही आमी तुम्हाला आमाला इत्यादी वगेरा वगेरा ठीक है बटा अब इसमें क्या है दो टाइप इसके तीन टाइप है में अपने को इसमें थोड़ा डीप में जाने की ज़रुरत नहीं है लेकिन खाली ओरली थोड़ा सा आपके जहन में रहना प्रथम पुरुषवाचक सर्वनाम प्रथम पुरुषवाचक सर्वनाम द्वीतिय द्वीति आई ने राजूला महटले अरे आज दीपक आला ना ही का कॉमा इंटू इनुन इड़ा कॉमा क्लोस इसको दोहरीadan इसकी है अब आई यह क्या है फर्स्त पर्षन है प्रथम पुरुष्वाचक सरो नाम उसने किसको कहा राजू से कहा वो क्या है दूतियो पुरुष्वाचक सरो नाम किसके बारे में कहा गया दीपक के बारे में कहा गया तो यह क्या हो गया थर्ड तृतिय पुरुषवाचक सर्वनाम तो इस तरीके से यह नाम के तीन टाइस है जो इसो चलिए अब आपको खाले जहन में यह रखना है इसका प्लेस ऐसा रहता जैसा कुछ example देता हूँ मैं आपको दो तीन सिर्फ selected example टी खूप हुशार आहे ये एक simple sentence है विधान आरती बाग किये अब इसमें टी बोले तो क्या है ये सर्वनाम है क्यों सर्वनाम है क्योंकि किसी लड़की के बारे में यहां पर इस्तेमाल किया गया यानि इसम के बदले में इस्तेमाल किया गया इसलिए इसको क्या कहेंगे हम सर्वनाम कहेंगे अब बाज ख़त शुरू में भी नहीं आता कहीं पर भी ये आ सकता sentence के अंदर वाक्या मद्य यह को इंते आई ठीकाई नहीं सर्वनामाचा वापर केला जातो आनि नामाची पुर्णावरत्ती टालने आसाथी यानि एक इत नाम बार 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 जो इस्तेमाल नहीं होना जैसा हम को स्टोरी सुन रहे हैं तो स्टोरी के अंदर राजू एक नाम है तो फिर बाद में एक मरत भी राजिु इस्तेमाल किया जाएंगा बाद में एस तरीके से इस्तेमाल किया जाता जैसा के राजेश घरी आला राजेश घरी आला पन घरात आलाना ही पन तो घराथ आला ना ही देखो राज़िश नाम का एक बच्चा था वो घर को आया लेकिन घर के अंदर नहीं आया तो तो राज़िश के जगे पर यह जो तो इस्तेमाल किया गया वो है सर्वनाम तुम ही शारेला जाता का तुला कोंता विशे अवर्तो तुझा आवरता चंदक आया है तो ये सब के सब जो एसो एक नी क्या है सर्वनाम है आम ही क्रिकेट खिरतो ये आम ही क्या है कि नाम के बदले में इस्तेमाल किया गया इसलिए उसको सर्वनाम कहते है अब देखिए विशेशन विशेशन के माइने क्या है पांच मिनट खाले, विशेशन कहते हैं एडजेक्टिव को, याने सीफ़त को, अता उधारनार्थ, उधारनार्थ विशेशन मते काया है, सम्जा, समीर आद्नियाधारक मुलगा आहे, समीर नाम का बच्चा वो क्या है? आद्नियाधारक है, आद्नियाधारक बोले तो Obedient, फर्माबरदार, उधारनार्थ, समीर आद्नियाधारक मुलगा आहे, मैंने इसमें जान बूच कर जो जों तीन भी चीजने लिया समीर ये क्या है नाम है आद्निया धारक क्या है इस की सीफत है जो सीफत रहती उसको विशेशन कहते है मुलगा क्या है तो देखो गItag और ये विशेशन ठीक है बड़ा कोई डाउट है तो पूछिए समीर आद्निया दारक मुल गाए आता ये खाय देया नामा बदल विशेश माहिती सांगनार्या सब्दाला विशेशन असे महनता अश्य छोटी सी या ठीकानी आपले आला क्या करता ये हमको जो छोटी सी डेफिनेशन हम जो बना सकते विशेशन की कि इस्म के बारे में जादी मालूमात या खास मालूमात देने वाले अलफाज को विशेशन कहते हैं Is that clear? ओके अब रहा चौथा अब आपको क्या करना एक्जाम में सवाल कैसा था खालील आधोरे की शबदानचा जाती ओडखा नीचे ढिए गए हुए एक्जामपल में जो अंडरलाइन किये गए हुए अलफाद है उसको पैचानो शबदानचा थी तो समीर के नीचे अंडरलाइन किया गया तो ये समीर क्या हो गया? नाम क्रियापत असे मंताद सेंटेंस के मिनिंग को पूरा करने वाला जो अलफाज होता है जिसके अंदर काम को बतलाया जाता है वर्ब के माइने क्या है काम जैसा के मी शाडेला जातो मैं स्कूल को जाता हूँ अभी जातो हाका है क्रियापता है मी शाडेला जातो हाकाया है क्रियापता है समझा उधार ना दूसरे ती चित्र काड़ते काड़ते हाकाया है क्रियापता है आता क्रियापता मते सुद्धा जा प्रमाने इंग्रजी मते जो वर्बस तो त्याला helping verb एक आस्तो helping verb जाचा मध्ये समझा वर्थमान काड़ाचा वाक्या सेल तर I am is are was where shall will हे भविश्य काड़ाचा है भूत काड़ाचा आता त्या अच्मर कारे याचा मध्ये सुधा जे helping work वर वस्ता त्याला साहिकारिक क्रियापद असे मनताथ जैसा मी शाड़ेला जात आहे हाँ वर्थमान काड़ाचा साहिकारिक क्रियापद आहे त्या वीश्य आपन पाहू आने त्या ओड़ा सविस्तर पाहाने ची गरस सुधा नाहीं आपले आला फक्त माज एक तुद्धा मी तुम्हाला सांगीत लें कि दोन प्रकारा है सकर्मक क्रियापद सकर्मक क्रियापद याना ट्रांजेस्ट्यू वर्व असे मनताथ आनि अकर्मक क्रियापद इट्रांजेस्ट्यू वर्व आता दोगा मदे काय फरका है या एकाच उधारना द्वारे मी तुम का आया है करता है हा का आया है कर्म शाड़ा का आया है कर्म आनि क्रियापद का आया है जातो आता एक हाद्या वाक्या मत देख करता कर्म आनि क्रियापद या तीन ही आहित क्याला सकर्म क्रियापद असे मनता है जिस किसी जुमले में सबजेक्ट औबजेक्ट और वर्व ये त अबजेक्ट नहीं होता है, जिसमें अबजेक्ट नहीं आता है, जैसा कि ये भी सेंटेंस हो सकता है, मी जातो, इसके अंदर क्या है, करता है, और सिर्फ क्या है, किरियापद है, कर्म नहीं है, अबजेक्ट नहीं है, इसका मतलब क्या हो गया ये, मिनिंग तो पूरे हो रहे न भे जुम्ले के मीजा तो अब कहीं पर भी जाएंगा वो स्कूल को जाएंगा या फिर वो बाजार में जाएंगा या और कोई जगे पर जाएंगा हमको उसे कोई लेना देना नहीं लेकिन एक बात जहन में रहन दो बगेर object के जुमला बन सकता है लेकिन बगेर जो जो किरिया पदियाने verb के जुमला नहीं बनता एक sentence को पूरा होने में verb का आना जरूरी है जब तक verb नहीं आता तब तक वो जो जुमला पूरा नहीं होता समझ में यही बात आपको अब देखेंगे अब आप 10 जमात के बच्चे हैं यह 8 के क्लास के भी बच्चों को काम में आने आने आला है 9 के भी है और 10 के भी है मैं तीनों भी ग्रूप में इसको सेंड करता हूँ और next period में पूर्चा ताशी के मदे आपन आज आपन विकारी शब्दा बद्दल माही थी पहि ली अविखारी शब्दा बद्दल आपन ये जे कई 4 दिले लिया नविकारी शब्द ते पूर्चा ताशी के मदे अभ्यासना रहा होत या आग गोदर मी तुम्हल्या त्याचे नोट सपाट वीतो त्याचा मध्य उधारन सुधा दिले लिया हैद, त्या उधारनाचा तुम्ही सराओ करा, सराओ कर, उधारन कसी दिले लिया हैद, खाली आधोर्य की शब्दानचा जाती ओर्खा मनुन दिले लिया हैद, त्या आधोर्य की शब्दानचा जाती तुम्हाला ओर्खाय चाहेद आणि दावीचे विद्यार्थी त्यांचे साथी में सावंतो कि आपन एक संतवानी पाहिली आज मी दुसरी संतवानी पाठवीलो मैसेज द्वारे तर तुम्चा मनामा देग गोष्ट येता सेल कि आवर आधारी प्रश्णांची उत्तरेदी लेली नाहित क्रती सोडवीले लेली नाहित तर तुम्हे अजिवात त्याची चिंता करू नका मी तुमाला सविस्ता राशा पद्धतीने आगोदर नोर्स पाठवीनार आनि त्याचा नंतर आपन जी पहिली संतो आनी जाली आनी जी दुसरी संतो आनी जाली त्यावर आधारी जे प्रश्णाहेद त्यावर आपन सखोल चर्चा करूया प्रत्यक प्रश्णाची उत्तरा वर आपन चर्चा करू तुम्हाला घाब्रायची अजीबात गरज नाई समझलो काई सरवाना धन्यवाद